साथ क्यों इससे मैं देश अपने आज़ाजी का अमरुपनात महोचों मना रहा है। हमें स्वतंतरता दिलाने के लिए भारत मा के लाखो वीर सपूतों और वीर बेटियों ने अपने जीवन अपने सुक्स विदा की आहूती देजी थी। उस आहूती ने हमें आज का स्वतंतर जीवन दिया है। इस अमरुप महोचों में हमें भी इस संकल्प के साथ आगे बढ़ना चाहिए कि हम अपनी आने वाली पीडियों को कुछ दे कर जाएंगे। इस कालखन में हमारे द्वारा किये गए कारिय बावी पीडियों के लिए प्रिनना बने। उन्हें अपने कर्तवियों की याद दिलाएं। यह बहुत आवशक है। जैसे अभी हम सब मिलकर एक काम जरूर कर सकते हैं। और मैं चाहता हूँ आज मत प्रदेश में लाखों परिवारों से मैं बात कर रहा हूँ। इतनी संक्या में लोगों से जब मैं बात कर रहा हूँ, तो मैं एक संकल्प के लिए जरूर कहूंगा। हम संकल्प करें कि इस वर्ष, जब ये नया वर्ष शुरू होगा दो-चार दिन के बाद, इस वर्ष ये जो वर्ष प्रतिपदा है। वहां से लागर के अगली वर्ष प्रतिपदा तर, यानि हमारे पास बारा महिने हैं, 365 दिन है, हम संकल्प करें। हर जिले में आजादि के अमरुत महुत्सव की याद में, हमारी भावी पीडी को कुछ देने के संकल्प को पूरा करने के लिए, हर जिले में 75 अमरुत सरोवर बनाएंगे। और मैं तो चाहूँगा संबव हो तो हर जिले में ये अमरुत सरोवर नए हो, बड़े हो, इनके निर्माण में सरकार की तरफ से जो मंद्रेगा का पैसा आता है, उसके भी मदद ली जा सकती है। आजादी के अमरुत महसों में हर जिले में 75 अमरुत सरोवरों का निर्माण आने वाली पीडियों के लिए बहुत उप्योगी होगा। इसका बहुत लाब हमारी धर्ती माता को मिलेगा, यह हमारी धर्ती मा प्यासी है, हमने इतना पानी खीच लिया है, इतना पानी खीच लिया है, यह धर्ती मा की प्यास बुजाना, इस धर्ती मा के संतान के रुप में हमारा करतव्य बनता है। और इसके कारण प्रकृति के प्राणों में भी एक नई उर्जा आए जाएगी, नई चेतना आजाएगी, इससे छोटे किसानों को लाब होगा, महिलाओं को लाब होगा, इतना ही नहीं, ये तो जीवदया का काम होगा, पसुपक्षियों को भी बहुत मतददगार होगा, यानि हर जिले में 75 अमरत सरोवरों का निर्मान, मानवता का बहुत बड़ा काम है, जिसे हमें जरूर करना चाहिए, मैं सभी राज्य सरकारों से, स्थानिय निकायों से, पंचायतों से, इस दिशा में काम करने का आगर करता हूँ लेटेश अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए, टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए, और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए